हेलो स्टुडेंट्स, आज हम नेक्स्ट टॉपिक स्टडी कर रहे हैं, इंटरफेरेंस ओफ लाइट, तो स्टुडेंट्स हमने लास्ट टॉपिक में हमने स्टडी किया था कि सूपर पुजीशन प्रिंसिपल क्या होता है, तो सूपर पुजीशन प्रिंसिपल में हमने सबसे sources coherent sources क्या होते हैं two sources होते हैं light के कितने source लेते हैं आप two source ठीक है two sources of light are set to be coherent if they emit light of same wavelength ठीक है अगर वो same wavelength वाली light को emit करेंगे same frequency वाली light को emit करेंगे और साथ में आप यह भी कह सकते हैं कि वो दोनों phase में होने चाहिए और कैसा constant initial phase difference होना चाहिए तो अब in phase आपको पता ही है कि जब crust of one wave fall on the crust of other wave and trough of one wave fall on the trough of other wave तो उसी को आप क्या बोलते हैं in phase तो यहां पर आप definition देख रहे हैं कि interference of light the phenomena of redistribution of light energy due to the superposition of light waves from two coherent sources is known as interference of light तो यह students हमने क्या करना है two coherent sources लेंगे ठीक है और अब आपको पता है कि वो जो sources होंगे coherent sources वो कैसी light emit करते हैं same wavelength having same frequency और या तो वो in phase में light करेंगे या तो फिर आप क्या बता सकते हैं having constant initial phase difference तो यहां पर students बिलकुल easy topic है कि interference of light किसे कहते हैं तो दाफिना मिना of redistribution of light energy due to the superposition of light waves from two coherent sources is known as interference of light अब students जैसे single source की हम बात करते हैं for example के लिए यह sun है जो sunlight होती है तो sunlight से आने वाली जो light होती है वो किस तरह distribute होती है आपको पता है न सन लाइट सन लाइट कैसे emit करता है light कि जो light है वो uniformly हर एक direction में spread हो रही है ठीक है जैसे sunlight यह भी क्या है यूनिफॉर्मली स्प्रेड करती है for example आपके रूम में जो आपने लाइट बलव आपने यूज किया है त्यूब लाइट आपने यूज की है तो उस में से जो भी जो light क्या हो रही है ठीक है वो जो सिंगल सोर्स है वो जो light energy हमें दे रहा है वो uniformly हर एक direction में spread हो रही है ठीक है रूम में वो light क्या हो रही है uniformly वो spread हो रही है हर एक direction में ऐसा नहीं है कि room में एक कोने में ज़्यादा light पढ़ रही है और दूसरे में कम पढ़ रही है ऐसा नहीं होगा तो यहां पर भी यही process आपने study करना है कि जो single source होता है light का वो क्या करता है light को spread करता है uniformly in all direction यहां पर हमने सबसे पहले क्या करना है एक single source लेना है light का सबसे पहले जो light है वो कहां से आ रही है एक single source से यह आ रही है ठीक है जब single source में single source से जो light है कहां पर जाएगी two coherent sources यहां पर आगे मैंने यहां पर two coherent sources हम यूज कर रहे हैं यहां पर यह S1 है और यह S2 है यह जो स्लिट हम यहां पर ले रहे हैं और इन दोनों के बीज का जो डिस्टेंस है वो D है ठीक है तो यहां पर यह सिंगल सोर्स है जो सिंगल सोर्स से जो लाइट होगी वो डिस्टिबूट होगी यूनिफर्मली हर एक डारेक्शन में लेकिन जैसे ही यहां पर हमने स्लिट यहां पर यूज किया है आगे यह क्या है एक तरह से टू कोहरेंट सोर्सिज हैं जब इन में से जो लाइट एमिट होगी उसकी बेव लैंथ और फ्रिक्वेंसी कैसी होगी सेम होगी कॉंस्टेंट क्या होगा फेज डिफरेंस होगा ठीक है औ सुपर इंपोज होगी तो जो डिस्ट्रिविशन होगा लाइट एनर्जी का वो यूनिफॉर्म नहीं होगा यह हमारे पास एक मांडो एक स्क्रीन है यहां पर आगे कि यहां पर जो लाइट फॉल करेगी इस स्क्रीन के उपर तो जो डिस्ट्रिविशन होगा लाइट एनर चुछृ करने वाली, कुछ पॉइंट्स में क्या होगी? इंटीनिसिति लाइट की मेक्सिमम होगी, कुछ में बिलकुल मीनिमम होगी, तो यह मैं थोड़ा डार्क जैसे बना रही हूँ, जहाँ इंट्यनिसिति ज़्यादा हो रही है और कई जगा बिल्कुल कम है तो यहां पर्क्या हो रहा है students कि intensity कुछ points ऐसे हैं जो मैंने dark में बनाए हैं यहां intensity maximum है और कुछ ऐसे points हैं जहांपर intensity minimum है यह क्या है? intensity maximum और यहांपर intensity क्या है? minimum है तो यहांपर जो intensity of light है वो minimum है और superposition of these two waves इसा नहीं है की इंटेंसिटी मैकसिमम क्यों आ रही है तो क्योंकि इस केस में क्या हो रहा है स्टुडंस की इंटेंसिटी मैकसिमम कब होती है जब ये हमारे पास एक wave है crust of one wave fall on the crust of other wave and trough of one wave fall on the trough of other wave तो जो resultant जो intensity हमारे पास आती है वो maximum आती है तो उस case में जो intensity है वो maximum होगी जब superimpose हो रही है जब superimpose होने के बाद जो resultant जो intensity आएगी वो maximum आएगी कुछ point पर maximum आएगी और कुछ time कुछ points पर minimum आएगी minimum कहां पर आएगी जब superposition कैसा होगा ये crust of one wave fall on the trough of other wave तो जो resultant जो intensity होगी students वो क्या होगी कम होगी ये है तब जो intensity होगी वो कम होगी resultant जो intensity होगी कम होगी क्योंकि ये आपको पता है तो ये ये आपने बताना है कि इस तरह की जो light energy है वो redistribute हो रही है redistribute हो रही है और interference के लिए हमें क्या जरूरत पढ़ने वाली है two coherent sources of light की हमें जरूरत पढ़ने वाली है और coherent sources कैसे sources होते हैं ऐसे sources होते हैं जो light कैसी emit करते हैं सेम वेवलेंद सेम फ्रिक्वेंसी और हैविंग एक constant initial phase difference और साथ में आप इन फेज भी कह सकते हैं तो यह अगर single source होगा तो single source से पास होने वाली जो light होगी वो कैसी होगी वो डिस्ट्रिबूट हो जाएगी uniformly in all direction लेकिन अगर बही light source से पास होने के बाद अगर हम उसको कहां से पास कर रहे हैं यहां पर हमने two coherent sources ले लिये हैं यह जो आगे आपने यह slit जैसी मैं बता रही हूं यह two coherent sources है तो यहां से जो पास होने वाली जो light होगी वो uniform नहीं होगी कुछ points पर हमें screen अगर हम use करेंगे तो कुछ points पर हमें light की intensity ज़्यादा मिलेगी कुछ पर बिल्कुल कम मिलेगी तो इस तरह का जो redistribute होगा light energy का उसी को हम interference of light waves कहते हैं तो यह आपको पता लग गया है कि कुछ point पर intensity maximum क्यूं है और कुछ point पर minimum क्यूं है क्यूंकि जो यहां पर two waves जो emit कर रहे हैं two coherent sources जब वो superimpose कर रहे हैं अपस में अगर वो constructive superposition शो कर रहे हैं तो जो intensity मिलने वाली है इस case में वो ज़्यादा होगी अगर two light waves है वो क्या कर रही है destructive superposition शो कर रही है कि crust of one wave fall on the truff of other wave तो उस case में जो मिलने वाली जो intensity होगी वो minimum होगी यह मैंने आपको पहले भी बता दिया है अगर आपने superposition principle अगर आपने study किया है तो आपको पता है यह हमारे पास एक crust है और यह truff है यह आपको पता है when crust of one wave fall on the crust of other wave यह crust है और इसी के उपर ही truff हमारा crust के उपर crust लाई कर रहा है truff के उपर truff लाई कर रहा है तो resultant जो intensity होगी students यह होगी वो ठीक है और minimum के case में आपको पता है कि minimum में आपने बता देना है यह हमारे पास crust है और यह truff है तो यहां पर क्या होगा students यह crust है और दूस्टा truff है तो जो super position जो हो रहा है वो इस तरह होगा crust किस के उपर लाई कर रहा है truff के उपर truff crust के उपर तो यह इस तरह के super position में जो intensity हमें मिलेगी वो minimum होगी यह जो red line में मैं बता रही हूँ यहां पर intensity क्या होगी है minimum तो इस तरह की जब light redistribute होगी after super position तो जो intensity होगी minimum होगी जब एक तरह से destructive type का super position short होगा जब light waves कहां से pass हो रही है from two coherent sources or two coherent sources कैसे sources हैं ऐसे sources हैं जो कैसी light emit करते हैं same wavelength वाली light को emit करते हैं same frequency होती है लेकिन ऐसा है कि phase difference कैसा रहना चाहिए constant रहना चाहिए तो कुछ certain points पर जब हमने screen पर इसको देखा तो कुछ ऐसे points थे जो distribution जो light energy का हो रहा था वो uniform नहीं हो रहा था ऐसा नहीं है कि पूरे screen में जो light है वो same आपको दिख रही है कुछ points में आपको light intensity ज्यादा दिख रही थी और कुछ में कम दिख रही थी तो इस तरह की जो light energy जब redistribute हो जाती है redistribute single source में नहीं होगा interference of light अगर हमने बनाना है तो हमें दो sources की जुरूर पड़ेगी two sources मतलब बो sources कैसे होने चाहिए coherent sources तो यहां पर यह single source है तो single source से तो मैंने बता दिया कि बिल्कुल uniformly हर एक direction में light क्या होगी distribute होगी लेकिन जैसे ही मैंने single source से light पास करके मैंने यहां पर two coherent sources से पास किया यहां पर light क्या हो जाएगी जो light energy होगी इस case में वो redistribute होगी कुछ points पर ज़्यादा brightness दिखेगी आपको और कुछ points आपको screen पर dark दिखेंगे तो इस तरह के phenomena को हम क्या कहते है students interference of light अब students इसी में मैंने आपको थोड़ा सा मैं phase difference के बारे में भी बता देती हूं और path difference क्या होता है तो यहां पर मैं आपको बता रही हूं जैसे मान लो यह हमारे पास यह हमारे पास एक बेव है और इसी के यह second wave है सेम जैसा amplitude है और आप देख रहे हैं यहां पर students की जो length of successive crust और trough is called wave length इसी को हम wave length कहते हैं कि यह crust है और यह trough है तो बेव लेंद को हम path difference lambda से हम यह path difference है इसको बेव लेंद को हम लेंडा से हम डिनोट कर रहे हैं हमने यहां पर रिलेशन find out करना है path difference कि path difference और phase difference क्या होता है तो मैंने आपको यह topic मैंने आपको खोड़ा सा पहले भी बता दिया है जब हमने super position principle हमने discuss किया था तो path का मतलब यह होता है students की distance में कितना difference है ठीक है difference in distance तो और साथ में phase difference phase difference यहां से लेकर आपको पता है 0 degree यह 90 degree यह 180 degree यह तो degree में ले लिजी आप और आगे द्वारा यह 360 degree तो phase difference Radian में हम ले रे हैं यह Pi Radian और इसके आगे अगे और यह Pi Radian तो Pi प्लस Pi कितना होता है phage difference यह Pi प्लस Pi कितना होता है यह 2 Pi Radian होता है 2 Pi Radian तो यह फेज़ डिफ्रेंस है टू पाई अगर इफ यहां पर मैं ऐसे लिख सकती हूं इफ पाथ डिफ्रेंस इप पाथ डिफ्रेंस बिट्विन टू बेज इस लेम्डा यहां पर हम देख रहे हैं पाथ डिफ्रेंस बिट्विन टू वेज इस लेम्डा कॉमा फेज डिफ्रेंस तो उन दोनों के बीच में जो फेज डिफ्रेंस होगा फेज डिफ्रेंस बिट्विन देम तो फेज डिफ्रेंस हम मैं देख रहे हूं यहां से पाई और पाई पाई प्लस पाई इस इकल टू प कि तूदफाई आप लिख लेंगे ठीक है तो फेज डिफ्रेंशकों फाई से डिनोट करते हैं फाई ये उकल टूद पाई तो मैं इसको ऐसे यहाँ पर मैं इसको फाई इस इकल टूद फाई आप देख रहे हैं 0 to pi और 180 degree to 360 degree pi plus pi 2 pi यह phase difference आ रहा है हमारे पास कि किस direction में जो wave है वो हमारी क्या कर रही है travel कर रही है तो phase difference को हम degree में भी में बता सकती थी और radian में पर हम ज्यादा इसको radian में ही हम इसको लिखते हैं अगर हम if path difference between two waves is delta x अगर path difference को मैं delta x ले रही हूँ lambda की जगा मैं क्या ले रही हूँ delta x ले रही हूँ then जो phase difference होगा then phase difference अगर हमने path difference two waves के बीच में delta x ले लिया है तो then phase difference phi कितना आ जाएगा students two pi आ जाएगा और upon में lambda आ जाएगा two pi upon lambda और साथ में multiply आपने करना है path difference two pi upon lambda into path difference और path difference यह है path difference यह हमारे पास एक फार्मूला रहेगा तो आपने इसको याद रखना है कि phase difference क्या होता है students phase difference इसको आपने याद रखना है phase difference phase difference किसे denote करते हैं फाई से denote करते हैं और two pi upon lambda और into path difference path difference तो five की value पूछी जाएगी तो आपने बता देना है two pi upon lambda और path difference हमने two waves के बिच में क्या लिया है delta x लिया है तो हम path difference की value भी हम निकाल सकते हैं two waves का path difference अगर path difference निकालना है तो lambda x is equal to क्या आजाएगा lambda upon two pi into phase difference phase difference तो यह हमारे पास आजाएगा lambda upon two pi into phase difference क्या है फाई ऐसे करके यह हमारे पास आजाएगा तो यह हमें पता लग गया है और मैंने superposition principle में भी मैंने आपको यह थोड़ा समय इसको पूरा यह calculate करके बताया था कि कैसे path difference calculate करते हैं और कैसे phase difference निकालते हैं तो यहां तक यह आपको clear होगी